डियर स्टूडेंट्स, आज के इस video में हम बातें करने वाले हैं यूनिट थ्री और इसमें हम जानेंगे कि presentcontinuoustense में और present simple tense में क्या डिफरेंस होता है और इनका यूज़ कहाँ-कहाँ करना चाहिए और दोनों की पहचान किस प्रकार से की जा सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। ए कंपेयर, तुलना करते हैं सबसे पहले इनकी। presentcontinuous, इसमें हम बोलते हैं I am doing, मैं कर रहा हूँ। present simple, हम इसमें बोलते हैं I do, मतलब कि मैं करता हूँ। We use the continuous for things happening at or around the time of speaking, कि हम presentcontinuoustense का प्रयोग वहाँ करते हैं जब हम किसी बात के बारे में बातें करते हैं और वो एक्शन हो भी रहा होता है। This action is not complete, और इसमें ये जो एक्शन होता है वो पूर्ण भी नहीं होता है। जैसे कि पास्ट में उसने, पास्ट में कोई एक्शन नहीं हो रहा है, बट now, now means इस समय, I am doing, I am playing, इस समय मैं खेल रहा हूँ, तो मुझे बोलना चाहिए इस समय के बारे में बात कर रहा हूँ, नाउ के बारे में, तो मुझे बोलना चाहिए I am doing या I am playing. But इसका फ्यूचर से और पास्ट से कोई लेना देना नहीं है, कोई रिलेशन नहीं है। बट जब हम present simple की बात करते हैं तो हम इसका यूज़ करते हैं, we use the simple for things in general, मतलब कि जो चीज़ें हमेशा होती हैं, सामान्यतः होती रहती हैं और जो सच होती हैं। थिंग्स that happen repeatedly, या फिर वो चीज़ें जो बार बार रिपीटेडली होती रहती हैं। और इनका संबंध पास्ट से भी होता है, प्रेजेंट से भी होता है और फ्यूचर से भी। मतलब कि ये काम पास्ट में भी हुआ, प्रेजेंट में भी होता है और फ्यूचर में भी होगा। तो ये एक्शन, अ, मतलब हर वक्त होता रहता है, इसी वजह से हमें बोलना चाहिए यहाँ पर I do, I play, I go. Present simple में हम उन एक्शन की बात करते हैं जो एक्शन हर वक्त होते रहते हैं, मतलब कि तीनों टाइम में होता रहता है, पास्ट में भी, प्रेजेंट में भी, फ्यूचर में भी। और presentcontinuous हम केवल वहाँ बोलते हैं जब हम बात करते हैं कि जो एक्शन केवल प्रेजेंट में होता है, नाउ, इस समय हो रहा है वो भी। अब एग्जाम्पल समझते हैं दोनों के। The water is boiling, be careful, कि जो पानी है बॉइलिंग, उबल रहा है, सावधान रहिए। Water boils at hundred degrees, hundred degrees Celsius, कि जो पानी है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर उबलता है। ये एक सच्ची बात बता रहे हैं इसमें, बट पानी उबल रहा है presentcontinuous में, ये कोई सच्ची बात नहीं है, इस समय ये एक्शन हो रहा है। बट जब हम ये बोलते हैं वाटर बॉइल्स, पानी उबलता है at hundred degree Celsius, hundred degree Celsius पर, तो इसका मतलब अभी नहीं उबल रहा है, उबल रहा है पानी जो, बट वो रोजाना, अब आप कभी भी उसको उबालोगे तो हमेशा ऐसा ही होगा उसमें। एक सच्ची बात है यहाँ पर, पास्ट में भी ऐसा हुआ, प्रेजेंट में भी ऐसा होगा, फ्यूचर में भी ऐसा ही होगा। नेक्स्ट, Next, listen to those people, what language are they speaking, कि उन लोगों को सुनिए वो कौन सी भाषा बोल रहे हैं, मतलब कि इस समय। Excuse me, do you speak English, क्या आप इंग्लिश बोलते हैं? Let's go out, चलो बाहर चलते हैं। इजंट रेनिंग नाउ, अब बारिश नहीं हो रही है। It doesn't rain very much in summer, कि गर्मियों में ज़्यादा बारिश नहीं होती है। I am busy, what are you doing, आप क्या कर रहे हैं? Next, what do you usually do at weekends, कि आप सप्ताह में या वीकेंड्स में क्या करते हैं? Next, I am getting hungry, मुझे भूख लग रही है। Let's go and eat, चलो चलते हैं और खाते हैं। I always get hungry, मैं हमेशा भूखा होता हूँ। इन दी आफ्टरनून, दोपहर में। Kate wants to work in Italy, Kate Italy में वर्क करना चाहती है। So she is learning Italian, इसी वजह से वो इटालियन सीख रही है। Most people learn, most people learn to swim, ज़्यादातर लोग तैरना सीखते हैं when they are children, जब वो बच्चे होते हैं। Next, the population of the world is increasing very fast, कि जन, आ, संसार की जनसंख्या बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है। Every day the population of the world increases by about, about 200,000 people. याद रखिए, we use the continuous for temporary situations, मतलब कि हम present continuous का प्रयोग वहाँ करते हैं जब हमें टेम्पररी सिचुएशंस की बात करनी होती है, कि जो चीज़ें होती हैं लेकिन वो शॉर्ट टाइम के लिए होती हैं, छोटे समय के लिए होती हैं। We use the simple या present simple for permanent situations, लेकिन present simple का प्रयोग हम वहाँ करते हैं जहाँ पर हमें परमानेंट सिचुएशंस की बातें करनी होती हैं, जहाँ पर चीज़ें फॉर अ लॉन्ग टाइम, लंबे समय के लिए होती हैं। Examples, I am living with some friends until I find a place of my own, मैं कुछ दोस्तों के साथ रह रहा हूँ जब तक कि मुझे, अ, रहने के लिए कोई जगह ना मिल जाए। My parents live in London, मेरे पेरेंट्स लंदन में रहते हैं। They have lived there all their lives, वो वहाँ हमेशा, अ, से रह रहे हैं। Next, you are working hard today, आज आप बहुत मेहनत कर रहे हैं। Yes I have a lot to do, हाँ मुझे अभी बहुत कुछ करना है। जो इजंट लेजी, जो लेजी नहीं है। He works hard most of the time, वो बहुत ज़्यादा मेहनत करता है मोस्ट ऑफ द टाइम, ज़्यादातर समय। सो, यहाँ पर present continuous में और present simple में आपको जो डिफरेंस है वो समझ में आ गया होगा। I always do and I am always doing, मैं हमेशा करता हूँ और मैं हमेशा कर रहा हूँ। मतलब कि present simple में ऑलवेज का प्रयोग कैसे करते हैं और उसका मतलब क्या होता है, और present continuous में ऑलवेज का प्रयोग कैसे करते हैं और उसका मतलब क्या होता है। आई ऑलवेज डू समथिंग, जब हम प्रेजेंट कन-, जब हम present simple में ऑलवेज का प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब होता है कि हम इस काम को हमेशा ही करते हैं। I always go to work by car, कि मैं हमेशा कार से जाता हूँ, कि जब मैं भी, जब कभी मैं बाहर जाता हूँ या काम पे जाता हूँ, जब कभी मैं काम पे जाता हूँ तो मैं हमेशा कार का यूज़ करता हूँ। Not I am always going, हम ऐसे नहीं बोल सकते, ये बोलना गलत होगा। लेकिन अगर हम ये बोलते हैं I am always doing something, तो इसका मतलब है जब हम कंटिन्यूस present continuous में ऑलवेज का प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब होता है कि उस काम को हम हद से ज़्यादा कर रहे हैं और इसी वजह से अब दूसरे इंसान को इरिटेशन हो सकती है, आपसे अनोयंस हो सकता है, मतलब वो आपसे, आपकी इस बात से नाराज़ हो सकता है कि क्या यार हर बार यही काम करता रहता है बार बार। एग्जाम्पल के लिए I have lost my keys again, मैंने फिर से अपनी चाबी खो दी। I am always losing them, मैं हमेशा चाबी खो देती हूँ, मतलब कि जब भी देखो तब चाबी खोती रहती है, जब भी चाबी उसे मिली तब हमेशा वो यही काम कर देती है ऐसे। I am always losing, इसका मतलब है कि वो चाबियों को बहुत बार खोती है। और इसका मैं एक अच्छा एग्जाम्पल बताऊँ आपको। सपोज़ कीजिए आपका कोई दोस्त है और आप उसके पास जाते हैं, तो आपने देखा कि जैसे आप उसके पास गए और आपने देखा कि वो इस समय पढ़ रहा है, आपने उससे पूछा भाई क्या कर रहे हो, तो उसने बोला मैं तो पढ़ रहा हूँ, I am studying. ठीक है कोई बात नहीं। आपने सोचा चलो एक घंटे बाद फ्री हो जाएगा, तो आप दोबारा उसके पास गए और फिर देखा तो वो अभी भी पढ़ रहा है। अब आपने फिर पूछा भाई क्या कर रहे हो, मैं तो पढ़ रहा हूँ। ठीक है कोई बात नहीं। फिर आप दो घंटे बाद फिर उसके पास गए, देखा वो अभी भी पढ़ रहा है। अब आपको थोड़ी सी अनोयंस होने लगी, यार पढ़ ही रहा है बताओ। फिर आप अगले दिन आए, तब देखा आपने, तब भी वो पढ़ रहा था। उससे नेक्स्ट डे आए, आपने देखा उसको, फिर भी वो पढ़ रहा है। अब आपको उसे देख करके गुस्सा आ गया, आपको मतलब कि अनोयंस हो गया। अनोयंस होता है गुस्सा आ जाना, इरिटेशन होता है, एक चिड़न हो जाना। तो आप बोल रहे हैं उससे यार क्या आप हमेशा पढ़ते ही रहते हो, यू आर ऑलवेज स्टडीइंग. तो वहाँ पर हम ऑलवेज का प्रयोग करेंगे। Paul is never satisfied, he is always complaining. Paul कभी संतुष्ट नहीं होता है, वो हमेशा शिकायत ही करता रहता है। You are always looking at your phone, तुम तो हमेशा अपने फ़ोन को ही देखते रहते हो। Don't you have anything else to do, क्या तुम्हारे पास कोई काम नहीं है करने के लिए। Exercises 3.1, are the underlined verbs okay, कि अंडरलाइंड वर्ब्स जो दी गई हैं सेंटेंसेस में क्या वो सही हैं? अगर वो सही हैं तो आपको लिखना है okay. Correct them where necessary, और जहां ज़रूरत है वहां पर आपको उनको सही भी करना है। First example, water boils at hundred degrees Celsius.
वाटर 100 डिग्री सेल्सियस पर बॉईल करता है, तो वहाँ वर्ब की फॉर्म दे रखी है बॉइल्स, तो बिल्कुल सही है, इसलिए आपको लिखना है यहाँ पर okay. 2, how often are you going to the cinema. So इसमें आर यू गोइंग का यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि जब हम how often use करते हैं तो वहाँ पर डू का प्रयोग या डज का प्रयोग करना चाहिए। How often do you go to cinema, इसलिए हमें यहाँ पर इसमें चेंज करना है। Next number 3, Ben tries to find a job but he hasn't had any luck yet. Ben tries, Ben tries to find a job but he hasn't had any luck yet. So Ben is trying to find, तो यहाँ पर आपको सही करना है इसको, ट्राइज के बजाय आप करेंगे इसमें इज ट्राइंग टू फाइंड, कि बेन नौकरी पाने की कोशिश कर रहा है लेकिन अभी तक उसे कोई चांस नहीं मिला। Number 4, Martina is phoning her mother every day. अब क्योंकि यहाँ एवरी डे है तो इसी वजह से हम यहाँ पर इज फोनिंग का यूज़ नहीं कर सकते हैं, हमें बोलना चाहिए Martina phones her mother every day. तो फोनिंग गलत है यहाँ पर, इसकी वजह हमें फोन्स बोलना चाहिए कि मार्टिना अपनी मदर को रोजाना फ़ोन करती है। Number 5, the moon goes round the earth in about 27 days. ये बिल्कुल सही सेंटेंस है कि जो मून है वो, अ, पृथ्वी के चक्कर लगाता है लगभग 27 दिनों में, तो सही है, तो इसमें आपको लिखना है okay. Number 6, can you hear those people, क्या आप उन लोगों को सुन सकते हैं? What do they talk about, वो किसके बारे में बात कर रहे हैं? तो देखिए हम इस समय की बात कर रहे हैं तो इसी वजह से इसमें डू दे टॉक अबाउट ये गलत है, इसमें आपको यूज़ करना चाहिए what are they talking about. Number 7, what do you do in your spare time, कि आप अपने बचे हुए समय में क्या करते हो। सो, ये बिल्कुल सही है, इसमें आप ओके लिख देंगे। Number 8, Sara is a vegetarian, she doesn't eat meat. साजा, सारा एक वेजिटेरियन है, वो मीट नहीं खाती है, आ, ये भी सही है बिल्कुल। सो, इसमें भी आप, आ, ओके कर देंगे। Number 9, I must go now, मुझे अब जाना चाहिए। इट्स, आ, इट गेट्स लेट, अब देर हो रही है, तो इसमें आपको लिखना है इट इज़ गेटिंग लेट, क्योंकि गेट्स यहाँ पर सही नहीं है और आप अभी की बात करें, नाउ की बात करें, तो इस वजह से यहाँ पर इट इज़ गेटिंग लेट ये सही होगा। Number 10, come on it is time to leave, अरे जल्दी करो यार, चलने का समय हो गया है। Okay I come, okay I come ये गलत है, यहाँ पर आपको बोलना चाहिए ओके आई एम कमिंग, क्योंकि आप इस समय की बात करें इसी वजह से आपको बोलना है okay I am coming. 11, Paul is never late, Paul कभी भी लेट नहीं होता है। He is always starting work on time, वो हमेशा काम समय पर करता है। तो यहाँ पर ऑलवेज स्टार्टिंग ना बोल करके हमें बोलना चाहिए ही always starts work on time, क्योंकि वो नेवर लेट, जब हम ऑलवेज, नेवर, समटाइम्स, ऑफन इस प्रकार के एडवर्ब्स का यूज़ करते हैं तो वहाँ पर present simple tense का प्रयोग करना चाहिए। 12, They don't get on well, they are always arguing. वो कभी भी अच्छे संबंध में नहीं रहते हैं, रिलेशन में नहीं रहते हैं, वो हमेशा झगड़ा करते हैं। They are always arguing, ये बिल्कुल इसमें सही है कि वो तो हमेशा झगड़ा करते रहते हैं, बिल्कुल सही सेंस है इसका। सो इसमें आपको ओके लिखना है। Three point two, put the verb into the correct form, कि जो वर्ब हैं उनको सही फॉर्म में आपको लिखना है। PRESENT CONTINUOUS और PRESENT SIMPLE, तो ये आपको चूज करना है कि इसमें PRESENT CONTINUOUS होगी कि वर्ब होगी या फिर PRESENT SIMPLE की वर्ब होगी। One A, I usually get hungry in the afternoon. I usually get, so I usually get hungry in the afternoon बिल्कुल सही है। B, I am getting hungry, मैं भूखा हूँ। Let's go and eat something, क्योंकि अभी की बात कर रहा है तो इसी वजह से आपको I am का प्रयोग करना चाहिए, PRESENT CONTINUOUS. Two, you listen to the radio, no you can turn it off. तो यहाँ एक क्वेश्चन है तो आपको बोलना चाहिए, क्योंकि इस समय की बात करें जब भी कैन का प्रयोग होता है समझ जाइए वहाँ पर PRESENT CONTINUOUS की ही बात की जा रही है। Are you listening to the radio, तो यहाँ पर आप क्वेश्चन बनाएँगे, are you listening to the radio, no you can turn it off, नहीं सुन, मैं नहीं सुन रहा हूँ रेडियो को, आप बंद कर दीजिएगा इसको। B, you listen to the radio a lot, no not very often. जब वेरी ऑफन आता है तो समझ जाइए PRESENT SIMPLE है, इसी वजह से आप बोलेंगे do you listen to radio a lot, क्या आप रेडियो बहुत ज़्यादा सुनते हैं? नो नॉट वेरी ऑफन, नहीं मैं ज़्यादा नहीं सुनता हूँ। Three, the river Nile flow into the Mediterranean, कि नील नदी मेडिटेरेनियन में फ्लो करते बहती है, तो इसमें आपको बोलना है फ्लोज, क्योंकि एक सच्ची बात है। B, the river flows very fast today, इसमें टुडे का प्रयोग किया गया है, इसका मतलब अभी की बात की जा रही है कि जो नदी है वो आज बहुत तेज बह रही है। सो इज फ्लोइंग बोलना चाहिए आपको इसमें, मच फास्टर देन यूजुअल, मतलब पहले के मुकाबले ज़्यादा तेज है। Number four, I am not very active, मैं ज़्यादा एक्टिव नहीं हूँ। I am not do any sport, I am not doing any sport, तो आपको इसमें PRESENT CONTINUOUS का प्रयोग करना है और आप बोलेंगे I am not doing any sport, मैं कोई खेल नहीं खेलता, खेल रहा हूँ। B, what you usually do at weekends, कि आप वीकेंड्स में क्या करते हैं अक्सर। What do you usually do at weekends, आपको ऐसे बोलना है। Number five, Rachel is in New York right now, Rachel इस समय न्यूयॉर्क में है। सो नाउ की बात कर रहे हैं, अभी की बात करें। She is staying at the Park Hotel, so she is staying आपको यूज़ करना है यहाँ पर।
B, she always stay there when she is in New York. जब कभी वो न्यूयॉर्क में होती है वो हमेशा रुकती है। सो शी ऑलवेज स्टेज, क्योंकि यहाँ पर present simple का प्रयोग करें क्योंकि हम व्हेन की बात करें और व्हेन एक लंबे समय की बात कर रहा है, लंबे एक्शन की बात कर रहा है यहाँ पे। 3.3, put the verb into the correct form, present continuous और present simple, कि present continuous की फॉर्म होगी यहाँ पर या फिर present simple की फॉर्म होगी यहाँ पर। एक क्वेश्चन के को देखते हैं। Number 1, why are all these people here, ये सभी लोग यहाँ पर क्यों हैं। What is happening, so what happen के बजाय हमें लिखना चाहिए what is happening, क्या हो रहा है। Number 2, Julia is good at languages, कि जूलिया को भाषा अच्छे से बोलनी आती है। She speak 4 languages very well. So यहाँ पर हम उसकी एक, अ, रिपीटेड एक्शन की बात करें तो हमें बोलना चाहिए she speaks 4 languages very well, present simple का प्रयोग करेंगे। Number 3, are you ready yet, क्या आप अभी तैयार नहीं हुए हो। Everybody wait for you, so बोलेंगे everybody is waiting for you, हर कोई आपका इंतजार कर रहा है। Number 4, I have never heard this word, मैंने इस शब्द को कभी नहीं सुना। How you pronounce it, how do you pronounce it, जब भी हम प्रोनाउंसिएशन की बात करते हैं तो वहाँ पर डू का ही प्रयोग करना चाहिए। How do you pronounce it, आप कैसे इसको प्रोनाउंस करते हैं, उच्चारित करते हैं। Number 5, Kate not work this week, she is on holiday. Kate इस हफ्ते काम नहीं कर रही है क्योंकि वो हॉलीडे पर है, तो आपको बोलना चाहिए is not working. Number 6, I think my English improve slowly, it is better than it was. मुझे लगता है कि मेरी इंग्लिश इम्प्रूव नहीं है या धीरे धीरे इम्प्रूव, अ, हो रही है। It is better than it was, ये पहले से ज़्यादा अच्छी हो रही है। So I think my English is improving slowly, तो यहाँ पर आपको बोलना है is improving slowly. 7, Nicola live in Manchester, so Nicola lives in Manchester, ये एक ट्रू एक्शन है, लंबा एक्शन है, तो इसलिए हमें यहाँ पर लिव्स बोलना होगा। She has never lived anywhere else, वो कभी कहीं और नहीं रही है। Number 8, can we stop walking soon, क्या हम, अ, चलना अभी जल्दी में बंद कर सकते हैं। I am starting to get tired, मैं थक रहा हूँ। Number 9, Sam and Tina are in Madrid right now, कि सैम और टीना इस समय मैड्रिड में हैं। नाउ की बात कर रहे तो यहाँ पर हमें they are visiting a friend of theirs, so they are visiting बोलना है हमें यहाँ पर क्योंकि नाउ का प्रयोग किया गया सेंटेंस में। 10, what your father do, he is an architect, क्या आपके पापा जी क्या काम करते हैं। ही इज़ एन आर्किटेक्ट, वो तो एक आर्किटेक्ट हैं।
What does your father do, तो आपको इसमें बोलना है what does your father do. 11, it took me an hour to get to work this morning, कि मुझे इस काम को करने में एक घंटा लगा। मोस्ट डेज, ज़्यादातर दिन, it not take so long, it does not take so long, क्योंकि हम एक रोजाना वाली बात कर रहे हैं रिपीटेड एक्शन की, so it does not take so long, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है। 12, I learn to drive, my driving test is next month, मैं गाड़ी चलाना सीख रहा हूँ क्योंकि मेरा जो ड्राइविंग टेस्ट है वो अगले महीने है। माय फादर टीच मी, और मेरे पिताजी मुझे सिखा रहे हैं। So I am learning to drive, मैं I am learning बोलना होगा यहाँ पर, और my father is teaching me.